गुरु जी ने तो बहुत बलाई के काम की है ना इतने की है ना जैसे कि आपको पता ही है वैश्य वर्ति जैसे होते हैं उनको निकाल के अपनी बेटियां बनाई फिर उनको शादियां करवाई लारी दोस्तों दफैक्ट आई में आपका स्वागत है मैं कुमारी डानी नमशकर मैं मम आप कहां से हैं सिर्षान हर्यान से इस तो बेल्ष टैंड के पास खंडंक लोगे मैं यहाँ पर डेरे से जुड़े वे आपको कितने साल हो चुगे हमें डेरे को जुड़े काफी साल हो आप जब यहां पर आते हैं तो किसी की अपनी मम्मी के साथ आती थी चोटे होते हैं अपनी मम्मी के साथ आती थी तब से जुड़े होए हैं यहां पर आपको कोई मतलब स्पेशली आप अपने मन से आते हैं यहां किसी के कहने पर आपको यहां पर आने के बाद में क्या कुछ कुछ मेरा लेकुंश में यहां से पहले तो हमारे गर में कुछ नहीं था तर्मा विपर पूसिए अं дан जू आम हैं सब ऐने कि छिए में नहीं रखी किशिक जीू न को लेकर ज़ाने कुछ समझी तो दृब्लान करते हैं कि फिरके कमी यहां जब यहांत। वहाद कोई ऐसा दर्म को लेकर नहीं कोई शिक्षण जात्य यहा तो सब धरम संगम है एक सच्चा नारा है सब के दर्म के लिए एससी कोई बात नहीं की जात्य कि यह एक बैठना है यहां सब कुछ जी जासे है आप एक महिला हैं, एक महिला के रूप में आप यहां पे आकर कितना सुरक्षिद मैसूथ करती हैं? यहां टेरे में आकर पिता जी तो जानी जान है, सत्गूर है, हमें यहां के कोई नुकसान नहीं होगा, हमारे सच्चे पाश्यजी हमारे साथ हैं अंगसंग. जो सरकार ने गुरू जुके पर आरोप लगाया था, खासकर महिलाओं को लेकर, तो उसके लिए आप क्या कुछ कहना जाएंगे? देखो दीदी, यह तो सब कुछ जूट है, हमें पता है, हमारे सच्चा, मैं इतनी सीती जब से देरे से जूड़ी होई हूँ, और पिता जी तीन प्रेज बताते हैं, और ऐसे काम फिर जो गुरू हमें अच्छी शिक्षा दे रहा है, वो कुछ थोड़ी करेगा, गल्त बगवान है, सत्कुर है, हैं, राम रहीम है, यह तो, ऐसा सब कुछ है यह नहीं, यह सब कुछ जूट है, एक अनम दंद खाहनिया बना रहे हैं, डेरा सच्चा सुदा को बंद करने के लिए, आप जानते ही हों कि पिता जी को जैसे की नशा बंद करवाते हैं, पिता जी के देता है, लेता नहीं है, जैसे मंदर मों पैसा चड़ाया जाता है, उतो दाता है, लेता थोड़ी, इसलिए सारे पिता जी के खिलाफ हो जते हैं, कि यह जूट बोलके इनकी यह डेरा बंद हो जाए, तो जो गुरु जी ने अभी तक कुल कितने मानोता बलाई कारे की हैं, जो कि आपको लगता है कि समाज को मुझे बताना चाहिए, गुरु जी ने तो बहुत बलाई के काम की हैं, इतने की हैं, जैसे कि आपको पता ही है, वैश्यवर्ती जैसे होते हैं, उनको निकाल के अपनी बेटियां बनाई, फिर उनको शादियां करवाई, गरीब बच्चो होती है, वो मिलकर कार्या करती है, मतलब जो साथ संगत अपने घर के, मतलब अपनी कमाई से निकाला हुआ हिस्सा हुंको देते हैं, तो यह तो साथ समाज की बात है, गुरु जी का कितना यहां पर योगदान होता है, इस चीज के लिए, गुरु जी का तो गाफे योगदा अपनी बाड़ी है, जमीने हैं, खोद खुद पीता जी बहुत से योग करते हैं सब के लिए, आज गुरु जी ने आज साड़े चार साल हो चुके है, गुरु जी को गए वह यहां से, तो जो पहले सत्संग होता था और आज सत्संग होता है, इसमें कितना अंतर है, पहले इतने संगते हैं शीचरी चाहसी उस से जादा दुख नहीं होगी, रह उने पौरीनी को मतल nggak मallowsका साझन होरी है, काफी लोग को विश्वास है जो कि पहले के और आपके नझने से पहले के ओवर्ड़िंगन लिए यहां पर लोग जादा से जादा जादा ज़ूब रहे हैं, मैम इस चीज के लिए प्रेधना कहां से मिलती है लोगों को वो तो सब के अंदर बगवान बैठा है वो ही सब को सुद्बुति देता है आज आप समाज को क्या बताना चाहेंगे जो गुरुजी के ओपर आरोफ लगाई है जो सरकार के सरकार ने गुरुजी को लेकर जो भी सरकार मेडिया जो मेडिया दिखा रही है गुरुजी को लेकर वो आप क्या बोलेगे कि क्या वो सच है वो तो सब जूट है वो क्या कहते हैं अनकानिया बना रहे हैं यह सब कुछ जूट है हमारे गुरु जी तो ऐसे बिल्कुल ही नहीं है वो तो इतने बगति बावाले हैं सब कहते हैं ना एक पिताई कहते हैं हम तो एक मच्छर नहीं मारते हैं मच्छर नहीं मारते वो इतने बड़े कैसे कर सकते है इनका पिताई से कोई लेना देना नहीं है, ये तो पिताई को अफसाने की साजिशें करते रहते हैं लोग. सरकार से अब क्या आपील करेंगे गुरुजी को लेकर? सरकार से तो हमारी यही अपील है, हमारे गुरुजी जल्दी आजाए, हमें तर्शन दे दे, हमें और कुछ नहीं चाहिए, बस हमारे पिताजी चाहिए, उनोंने कुछ नहीं किया हुआ, बस जल्दी से आजाएं, बस अन्माज दोस्तों आप